नमस्कार, apka akhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूँ pradeep singh. हर चुनाव में, चुनाव को लोकसभा की बात कर रहा हूँ, विधानसभा चुनाव में भी होता है, लेकिन अभी बात लोकसभा की कर रहा हूँ। कुछ ऐसे राज्य होते हैं जो स्विंग स्टेट होते हैं, जो चुनाव का नतीजा एक तरफा बदलने की क्षमता रखते हैं। 2014 का लोकसभा चुनाव हो या 2019 का लोकसभा चुनाव हो, उसमें कुछ स्टेट थे जैसे उत्तर प्रदेश, बिहार, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, छत्तीसगढ़ और उसके उसके अलावा जो है छोटे स्टेट जैसे हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। इन चुनाव ने पूरे चुनाव का रुख, उसके नतीजे का रुख बदल दिया, एक तरफा कर दिया bjp की तरफ। 2014 में bjp को दो सौ तिरासी, टू एट्टी थ्री सीट्स मिली और 2019 में 303 यानी 303 सीट्स मिली। इसमें इन राज्यों का, इन स्विंग स्टेट्स का बहुत बड़ा योगदान था। तो सवाल यह है कि 2024 के स्विंग स्टेट कौन होंगे? क्या इन राज्यों में कोई बदलाव आने जा रहा है? जिन राज्यों का जिक्र किया मैंने 2014 और 2019 की दृष्टि से, आप ये मानकर चलिए कि विपक्ष इन पाँच सालों में, पहले पाँच सालों में, मतलब कुल मिलाकर 10 सालों में, इन राज्यों में, इन स्विंग स्टेट्स में अपनी स्थिति सुधारने में किसी तरह से सफल नहीं हुआ है। उसने एक तरह से मान लिया है कि इन राज्यों में उसकी स्थिति नहीं सुधरेगी। उसकी उम्मीद क्या है? जाहिर है कि कुछ तो उम्मीद होगी। उम्मीद ये है कि चूंकि bjp इन राज्यों में पीक कर चुकी है, उसकी बेस्ट परफॉर्मेंस आ चुकी है और एक नहीं दो दो बार आ चुकी है, तो ये मान कर चल रहे हैं कि तीसरी बार ऐसा नहीं होगा। तो तीसरी बार ऐसा क्यों नहीं होगा, इसका कोई कारण उनके पास, इसका कोई आधार उनके पास नहीं है कि दो बार जीत गए हैं, तीसरी बार लोग क्यों जिताएंगे। अब ये तो कोई कारण नहीं हो सकता जीत का। कारण यही एक ही हो सकता है चुनाव में कि जो पार्टी जीत रही थी उसकी परफॉर्मेंस ख़राब है, उससे लोग नाराज़ हैं, उससे लोग असंतुष्ट हैं, और जो उसकी प्रतिद्वंदी पार्टी है उसके कामकाज से पाँच साल और दस साल की बात करें, दस साल में लोग संतुष्ट हुए हैं, खुश हुए हैं और उसको एक मौका देना चाहते हैं। ये परिस्थिति कहीं दिखाई नहीं दे रही है। जो बहस हो रही है पूरे देश में कि congress पार्टी चौवन सीटें क्रॉस करेगी कि नहीं करेगी, इससे आप चुनाव के नतीजे का अंदाज़ा लगा लीजिए।
congress पार्टी 100 सीटें क्रॉस करेगी, ये बात congress के समर्थक भी बोलने में हिचकिचा रहे हैं। तो उम्मीद ही नहीं है जहाँ 100 मतलब 543 543 में से 100 सीट पाने की भी उम्मीद नहीं है जिस पार्टी को, उस वो पार्टी क्या लड़ेगी bjp से, क्या लड़ेगी प्रधानमंत्री narendra modi से, इसका अंदाज़ा आप सहज रूप से लगा सकते हैं। लेकिन मैं आज बात कर रहा हूँ स्विंग स्टेट्स, नए स्विंग स्टेट्स की bjp की दृष्टि से। इन ये ऐसे राज्य हैं जो चुनाव के नतीजे को, जो प्रधानमंत्री narendra modi ने लोकसभा में कहा bjp 370 और एनडीए 400 पार। अब ये बात बहुत से लोगों को लगता है कि ये संभव नहीं है। चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर भी कह रहे हैं कि ये ये बहुत रियलिस्टिक नहीं लगता, बहुत कठिन लगता है। अगर ऐसा हो जाएगा तो उनको आश्चर्य होगा। हो सकता है वो वो चुनाव को अच्छी तरह से समझते हैं, जानते हैं, लेकिन उनके उनकी जो गणना है वो आधारित है। अब उन्हीं उन्हीं की बातों को देखिए तो उन वो अपनी बात को खुद काट रहे हैं। वो क्या कह रहे हैं? अब स्विंग स्टेट्स की बात कर रहा हूँ मैं। आप बिहार फिर से ले लीजिए, क्योंकि वहाँ गठबंधन बदल गया था, फिर से अब जो है वही पुराना गठबंधन आ गया है, तो इसलिए मैं बिहार की बात नहीं करूँगा। बिहार में bjp की परफॉर्मेंस जो 2019 में थी कमोबेश वही रहेगी, एक आध सीट कम ज़्यादा ज़्यादा होने की गुंजाइश एक ही सीट की है, 40 सीटें हैं, उनतालीस पहले एनडीए जीता था, तो अगर बहुत बढ़ेगी तो केवल एक बढ़ने की गुंजाइश है, कम हो सकता है एक आध हो जाए। तो बिहार की स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं आने वाला, इसलिए बिहार की चर्चा आज नहीं करेंगे। जो स्विंग स्टेट मेरी मेरी नज़र में है वो पश्चिम बंगाल, वो है तेलंगाना, वो है tamilnadu और वो है उड़ीसा, और आखिरी स्टेट है केरल। ये ऐसे राज्य हैं, यहीं पर अगर स्विंग आता है bjp के पक्ष में तभी bjp 370 पार और एनडीए 400 पार जा सकता है। अब एक एक करके राज्य की बात करते हैं। उड़ीसा की सबसे पहले बात करते हैं। उड़ीसा में नवीन पटनायक सन 2000 से लगातार मुख्यमंत्री हैं प्रदेश के। 24 साल हो गए उनको मुख्यमंत्री रहते हुए। उनका कोई राजनीतिक उत्तराधिकारी नहीं है। उन, उनका एक आईएएस अधिकारी था जिसको इस्तीफा दिलाकर पार्टी में ले आए, संगठन में ले आए हैं। चर्चा बड़ी थी प्रदेश में कि उसको बना सकते हैं वो अपना राजनीतिक उत्तराधिकारी, लेकिन वो बात गलत साबित हुई। मैंने इस पर एक वीडियो भी बनाया था। वो दरअसल tamilnadu के रहने वाले हैं, पांडियन, और उड़ीसा की राजनीति में वो वो नवीन पटनायक के उत्तराधिकारी तो नहीं बन सकते, उनके सहायक ज़रूर बन सकते हैं और वो हैं भी।
दूसरी चर्चा हो रही है कि नवीन पटनायक अपनी बहन के दो बेटों यानी भांजों को अपने, अपना राजनीतिक उत्तराधिकारी बनाना चाहते हैं। उनकी बहन का नाम आप जानते होंगे, मशहूर लेखिका थी गीता मेहता। उनके अब वो इस दुनिया में है नहीं, उनके दो बेटे हैं, लेकिन अभी तक उनकी, उन्होंने राजनीति में अपनी कोई दिलचस्पी दिखाई नहीं है। वैसे जो लोग इसकी चर्चा करते हैं वो कह रहे हैं कि नवीन पटनायक भी 1998 से पहले उन्होंने कब राजनीति में दिलचस्पी दिखाई थी। पहली बार 1998 में वो राजनीति में आए, पहले लोकसभा में गए, केंद्र में मंत्री बने, उसके बाद फिर विधानसभा का चुनाव लड़े और राज्य में मुख्यमंत्री बने। तो कुल मिलाकर उड़ीसा में चर्चा किस बात की हो रही है? नवीन पटनायक के उत्तराधिकारी की। यानी ये मानकर चल रहे हैं नवीन पटनायक के समर्थक भी, ये उनका आखिरी चुनाव है। और क्यों इसको मैं स्विंग स्टेट कह रहा हूँ? यहाँ जितने सर्वे हो रहे हैं, जितनी सर्वे एजेंसियाँ काम कर रही हैं, उनको बड़ा एक आश्चर्यजनक जो है रिजल्ट दिखाई दे रहा है, नतीजा दिखाई दे रहा है। वो ये कि जो केंद्रीय योजनाएँ हैं और जो राज्य सरकार की योजनाएं हैं, नवीन पटनायक की सरकार की योजनाएँ बहुत अच्छी हैं, बड़ी लाभकारी योजनाएँ हैं और जनता के हित की योजनाएँ हैं। समस्या वहाँ डिलीवरी की आ रही है, जो narendra modi की खासियत है। उनसे जो विपक्ष मार खा रहा है, विपक्षी दलों की जहाँ जिन राज्यों में सरकार थी वहाँ तमाम जो है रेवड़ी बांटने के बाद भी हार गए चुनाव, तो उसकी वजह थी कि उनकी जो योजनाएँ हैं वो ज़मीन पर उस तरह से उतरती नहीं। उड़ीसा में सबसे ज़्यादा चर्चा केंद्र सरकार की योजनाओं की है, क्योंकि केंद्र सरकार की योजनाएँ बिना भ्रष्टाचार के उनका फ़ायदा लोगों तक पहुंच रहा है और प्रधानमंत्री की लोकप्रियता। तो bjp के लोग बातचीत में कहते हैं कि ऐसा न हो कि 2024 में हमारी राज्य में सरकार बन जाए, तो हमको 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 जो है सुखद आश्चर्य होगा अगर ऐसा होगा, लेकिन ऐसा हम असंभव नहीं मानते हैं, ये संभव हो सकता है। लेकिन मैं बात अभी लोकसभा चुनाव की कर रहा हूँ। तो लोकसभा चुनाव में पिछले चुनाव में आठ सीटें, इक्कीस में से आठ सीटें bjp जीती थी। इस बार उसमें काफ़ी बढ़ोतरी होने की उम्मीद है, उसकी संख्या बहुत बढ़ने वाली है। इसमें इसमें कम से कम नवीन पटनायक की जो पार्टी है बीजू जनता दल, उस उसको भी कोई शक नहीं है। वहाँ सीधी लड़ाई bjp और बीजेडी के बीच में है। congress पार्टी लगभग साफ हो चुकी है, उसका वही हाल है जो उसका उत्तर प्रदेश में है, जो उसका बिहार में है या जो बंगाल में है, उसी हालत में उड़ीसा में है। पूरब का एक ऐसा राज्य जहां bjp की सरकार बनने की संभावना है, हालांकि वहां सरकार बन चुकी है bjp की, नवीन पटनायक के साथ साझा सरकार में bjp रह चुकी है, लेकिन उसका मुख्यमंत्री कभी नहीं हुआ।
तो 2024 में चूँकि लोकसभा विधानसभा चुनाव वहाँ साथ साथ होते हैं, अगर 2024 में bjp का मुख्यमंत्री उड़ीसा में बन जाए तो कोई आश्चर्य की बात नहीं होगी। तो एक स्विंग स्टेट उड़ीसा होगा भारतीय जनता पार्टी के लिए। ये जो चर्चा है 370 और 400 की, दरअसल इन्हीं राज्यों से ये सीटें बढ़ेंगी तभी bjp इस लक्ष्य को हासिल कर पाएगी। दूसरा राज्य है पश्चिम बंगाल। 2021 के विधानसभा चुनाव के बाद ये ज़्यादातर दिल्ली में बैठे लोग मानने लगे थे कि bjp पश्चिम बंगाल से ख़त्म हो गई। अब bjp को जो 18 सीटें 2019 में मिली थी, 18 सीट्स, वो तो सपना है। अगर चार पांच सीटें भी मिल जाएं तो बड़ी बात होगी। बात होने लगी कि 2014 में 2014 में जो दो सीटें मिली थी, हो सकता है bjp उस पर चली जाए। लेकिन वहाँ ज़मीन पर बहुत बड़ा बदलाव हो चुका है और संदेश खाली उसके उदाहरण के रूप में सामने आ रहा है। Mamata Banerjee की सरकार की लोकप्रियता दिनों दिन बहुत तेज़ी से गिर रही है। लोग, लोगों की नाराज़गी ममता सरकार से लगातार बढ़ती जा रही है। ममता सरकार के मंत्रियों के लिए अपने चुनाव क्षेत्र में, अपने निर्वाचन क्षेत्र में जाना मुश्किल हो रहा है। ये ये सब जो बदला हुआ माहौल है, जिस तरह से अदालत के निर्देश पर जांच हो रही है, जिस तरह से अपराधियों को बचाने की कोशिश सरकार कर रही है, उस सब को देखते हुए पश्चिम बंगाल में भारतीय जनता पार्टी को अप्रत्याशित सफलता मिलने वाली है लोकसभा चुनाव में। और चुनाव से पहले सीए लागू करने की घोषणा केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह कर चुके हैं। सीए लागू होने का मल्टीप्लायर इफेक्ट, इफेक्ट होगा और bjp की सीटें बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी पश्चिम बंगाल में, जो अभी तक ज़्यादातर लोगों को अंदाज़ा नहीं है। यहाँ तक कि bjp के जो समर्थक हैं उनके मन में भी इस बात को लेकर शंका है कि क्या bjp की सीटें लोकसभा में बढ़ सकती हैं पश्चिम बंगाल में। दूसरा जो स्विंग स्टेट होगा bjp के लिए वो होगा पश्चिम बंगाल। अब तीसरे स्टेट पर आते हैं। तीसरा स्टेट सुनकर आपको और आश्चर्य होगा और वो तीसरा स्टेट है tamilnadu. Tamilnadu की राजनीति दशकों से, बल्कि आज़ादी के बाद से ही कहें, लगातार जो है उन्नीस सौ सड़सठ में congress पार्टी हारी थी, उसके बाद कभी लौट कर आई नहीं tamilnadu में। तब से लगातार दोनों द्रविड़ पार्टियां, द्रविड़ मुनेत्र कड़गम और अन्ना द्रविड़ मुनेत्र कड़गम, ये दो पार्टियां डीएमके और एआईडीएमके, इन्हीं का शासन रहा है। गठबंधन में ये सरकारें बनाती हैं, सरकार चलाती हैं। तो द्रविडियन जो पॉलिटिक्स है उससे tamilnadu के लोग बाहर निकलना चाहते हैं और ताज़ा हवा के झोंके की तरह भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष के annamalai आए हैं। अगर मैं पिछले दस सालों में राज्यों की राजनीति की दृष्टि से भाजपा की उपलब्धि की बात करूं और नेतृत्व की दृष्टि से उपलब्धि की बात करूं तो दो नेता उभर कर आए हैं, एक उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और दूसरे tamilnadu के प्रदेश अध्यक्ष के annamalai. इन दोनों नेताओं का उभार लंबे समय के लिए bjp के लिए बहुत शुभ संकेत है, बहुत अच्छा संकेत है भाजपा की राजनीति के लिए, प्रदेश की ही नहीं राष्ट्रीय राजनीति की दृष्टि से भी इन दोनों नेताओं का उभार भारतीय जनता पार्टी के लिए खुशखबरी की तरह है। तो annamalai का जो आकर्षण है, annamalai की जो लोकप्रियता है, और उसके अलावा प्रधानमंत्री narendra modi ने पिछले 10 साल में, ख़ासतौर से पिछले 5 साल में जिस तरह से tamilnadu को साधने की कोशिश की है, लगातार बार-बार जाते रहे हैं। तमिल भाषा की बात, तमिल संस्कृति की बात, तमिल काशी संगमम का आयोजन, उसके अलावा काशी विश्वनाथ धाम का का विकास, और फिर अब रामलला का मंदिर अयोध्या में उसकी प्राण प्रतिष्ठा, ये सब tamilnadu को जोड़ते हैं उत्तर भारत से और tamilnadu को जोड़ते हैं भारतीय जनता पार्टी से। tamilnadu में भारतीय जनता पार्टी की के जो सबसे बड़े आलोचक हैं उनका भी मानना है कि tamilnadu में इस चुनाव में, यानी 2024 के चुनाव में, भारतीय जनता पार्टी का वोट शेयर डबल डिजिट में होगा, 20% के आसपास जा सकता है, उसके ऊपर भी जा सकता है। और अभी आप ये मानकर मत चलिए कि कोई अलायंस नहीं होगा। अन्ना द्रविड़ मुनेत्र कड़गम से यानी ए आई ए डी एम के से गठबंधन के रास्ते अभी भी खुले हुए हैं। अगर ए आई ए डी एम के और bjp का गठबंधन हो जाता है tamilnadu में, तो कोई आश्चर्य नहीं होगा कि ये गठबंधन प्रदेश में लोकसभा चुनाव की दृष्टि से कह रहा हूँ, अभी विधानसभा की कोई बात नहीं कर रहा हूँ, लोकसभा चुनाव की दृष्टि से नंबर एक का गठबंधन हो जाए सीटों के लिहाज से, सीटों की संख्या के लिहाज से। तो tamilnadu दक्षिण भारत में भाजपा के लिए बड़ा स्विंग स्टेट होगा। जिस तरह से धीरे-धीरे बना था कर्नाटक, उसी दिशा में बढ़ रहा है tamilnadu. इसके अलावा स्विंग स्टेट के रूप में तो नहीं कह सकते, इतना बहुत बड़ा परिवर्तन नहीं, लेकिन बेस इतना लो है कि उससे ऊपर उठना, उस, उसमें तेलंगाना और उसके अलावा केरल। तेलंगाना और केरल में, तेलंगाना में हालांकि bjp की 17 में से 4 सीटें पहले से हैं, वो बढ़ने की उम्मीद है। विधानसभा चुनाव में उसका वोट शेयर काफ़ी बढ़ा है, सीटें भी बढ़ी हैं। तो ऐसे में तेलंगाना में उसकी लोकसभा सीटों का की संख्या बढ़ना तय है। केरल का, दक्षिण में केरल का जो द्वार है भाजपा का, वो पहली बार उसका दरवाज़ा खुल सकता है भाजपा के लिए। 5 ऐसी सीटें हैं केरल की जिन पर भाजपा अच्छी लड़ाई में होगी। इनमें से कितनी जीतेगी, कितनी नहीं जीत पाएगी, ये कहना अभी मुश्किल है, लेकिन ये आप मानकर चलिए कि केरल से भाजपा का लोकसभा सदस्य इस बार संसद में आपको देखने को मिलेगा। तो ये जो राज्य हैं और ख़ास तौर से पूरब और दक्षिण। भारतीय जनता पार्टी उत्तर भारत में, पश्चिमी भारत में, उसके अलावा उत्तर पूर्व में पहले से ही सर्वशक्तिमान है। अब इन दो क्षेत्रों में, दक्षिण और पूरब में उसको स्विंग मिलता है तो आप समझिए कि 370 bjp के लिए और 400 एनडीए के लिए पार करना कोई ज़्यादा बड़ा मुश्किल काम नहीं होगा। और हाँ, आंध्र प्रदेश को कैसे भूल सकते हैं, आंध्र प्रदेश में टीडीपी से अलायंस का रास्ता अभी बंद नहीं हुआ है। वहाँ दुविधा ये है कि पिछले पाँच साल में जगन मोहन रेड्डी ने हर संकट के समय पर भारतीय जनता पार्टी की और केंद्र सरकार की मदद की है, तो उसके खिलाफ पार्टी जाना नहीं चाहती। तो इस दुविधा से अगर निकलेगी तो टीडीपी से अलायंस हो जाएगा। अगर पार्टी का एक वर्ग जिसका मानना है कि हमको अलायंस नहीं करना चाहिए, अपनी पार्टी का विस्तार करना चाहिए, अलायंस होने से हमारी हमारी हमारा विकास जो है अवरुद्ध हो जाएगा, अगर विकास नहीं करेंगे सीटें भले ही कम आएंगी लेकिन आगे बढ़ने की संभावना और ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो आंध्र प्रदेश का मुद्दा इस पर रुका हुआ है, तात्कालिक फ़ायदा या दीर्घकालिक फ़ायदा। लेकिन कुल मिलाकर ये राज्य दक्षिण और पूरब के ये राज्य हैं जो bjp और को 370 और एनडीए को 400 पार कराने की क्षमता रखते हैं। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।